हमें प्रश्न दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि रूट टू अपरिमेय संख्या है। हम इसके विपरीत यह मान लेते हैं कि रूट टू एक परिमेय संख्या है। हम ऐसे पूर्णांक r और s ढूंढ सकते हैं जिससे कि रूट टू बराबर r बटा s। ऐसा इसलिए है क्योंकि प्रत्येक परिमेय संख्या को p बटा q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां q शून्य के बराबर ना हो। मान लीजिए कि r और s में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड है। हम r और s को इस उभयनिष्ठ गुणनखंड से विभाजित करके a और b प्राप्त करते हैं। अब हम ये कह सकते हैं कि a और b सह अभाज्य हैं। अब हम इससे ये कह सकते हैं कि रूट टू बराबर a बटा b। इससे हमें मिलेगा b इंटू रूट टू बराबर a। दोनों पक्षों को वर्ग करने पर हमको मिलेगा टू बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। हम इससे कह सकते हैं कि टू ए स्क्वायर को विभाजित करता है क्योंकि हमें पता है कि ए स्क्वायर बराबर टू इंटू बी स्क्वायर। पिछले प्रमेय से हम ये कह सकते हैं कि अगर टू ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो टू ए को भी विभाजित करता है। चूंकि टू ए को विभाजित करता है तो हम कह सकते हैं कि a बराबर टू इंटू सी, जहां c कोई पूर्णांक है। जिस तरह 10 को व्यक्त करने का एक तरीका है 10 बराबर दो गुणा पाँच। A बराबर टू सी का प्रतिस्थापन जब मैं two B square equal to A square में करता हूं तो मुझे मिलता है टू बी स्क्वायर बराबर फोर सी स्क्वायर। दोनों साइड दो से काटकर मुझे मिलता है बी स्क्वायर बराबर टू सी स्क्वायर। चूंकि बी स्क्वायर बराबर टू सी स्क्वायर है तो हम कह सकते हैं कि टू बी स्क्वायर को विभाजित करता है। प्रमेय 1.3 जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था वह लगाकर हम कह सकते हैं कि टू बी को भी विभाजित करता है। हमने यह निष्कर्ष निकाले हैं कि टू ए को विभाजित करता है और टू बी को भी विभाजित करता है। अतः ए और बी में कम से कम एक उभयनिष्ठ गुणनखंड टू है। परंतु इससे इस तथ्य को विरोधाभास प्राप्त होता है कि ए और बी में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। आपको याद होगा कि हमने r बटा s से a बटा b प्राप्त किया था और a बटा b सह अभाज्य थे, पर हम यहाँ देखते हैं कि a और b में कम से कम एक उभयनिष्ठ गुणनखंड टू भी है।
यह विरोधाभास हमें इस कारण प्राप्त हुआ है क्योंकि हमने एक त्रुटिपूर्ण कल्पना कर ली है कि रूट टू एक परिमेय संख्या है। इससे हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। इसी तरह यह सिद्ध करने का प्रयास करें कि रूट थ्री अपरिमेय है।